तथागत बुद्ध की जमीन बिहार, सामाजिक न्याय के समाजवादी अंबेडकरवादी आंदोलनों की जमीन बिहार, नालंदा विश्वविद्यालय से लेकर संपूर्ण क्रांति की जमीन बिहार। और बिहार का एक सांसद कहता है कि अररिया में रहना है तो हिंदू बन के रहना होगा।
कि अररिया में रहना है तो हिंदू बनना होगा।
बिहार की बीजेपी का एक बड़ा नेता और कैबिनेट मंत्री धार्मिक यात्रा का आयोजन करता है। क्या बिहार, जो एक जमाने में सांप्रदायिक राजनीति के सामने चट्टान बनकर खड़ा हुआ था, क्या बिहार जो सामाजिक आंदोलनों की एक वैचारिक जमीन की तरह देश को दिशा दिखाने वाला राज्य रहा, उस बिहार को क्या अब सांप्रदायिकता की आग में झोंकने की कोशिश की जा रही है? कुर्सी की लालच में बिहार में क्या धर्म की राजनीति हावी होती जा रही है? क्या बहराइच की तरह भारतीय जनता पार्टी बिहार में भी सांप्रदायिक तनाव फैलाना चाह रही है? आज के वीडियो में इसकी पड़ताल करेंगे। स्वागत है आप सबका डॉक्टर लक्ष्मण यादव के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। पिछले दिनों बिहार फिर से जाना हुआ, लेकिन इस बार बिहार कुछ बदला हुआ नजर आ रहा था। एक तरफ सामाजिक राजनीतिक चेतना बढ़ती जा रही है, औरंगाबाद, गया, मगध के इलाके से लेकर आरा यानी भोजपुर के इलाके तक दो तीन दिन मैंने कई सांस्कृतिक कार्यक्रम, सामाजिक कार्यक्रम में हिस्सा लिया और ये देखकर एक सुखद आश्चर्य हुआ कि बिहार तथागत बुद्ध को याद कर रहा है, बिहार जगदेव बाबू की विरासत को फिर से क्लेम कर रहा है, बिहार जाति जनगणना से लेकर संविधान को लेकर सजग है, बिहार त्रिवेणी संघ से लेकर किसान आंदोलन की चेतना को आज भी महसूस करता है। बिहार में पाखंड और अंधविश्वास के सामने चुनौती बनके सामाजिक न्याय का विचार, समाजवादी आंदोलन का तेवर आज भी जिंदा है। यूं तो बिहार अब चुनाव की दिशा में तैयारी करता हुआ नजर आ रहा था। अपनी तमाम मुश्किलों, बेरोजगारी, पलायन, गरीबी, भुखमरी और तमाम तरह की चुनौतियों से लड़ता हुआ बिहार चुनावी मोड में जा रहा है। लेकिन उस बिहार में जो एक चिंताजनक बात मुझे देखने को मिली, जिस पर पूरे देश का ध्यान गया, आज उसकी पड़ताल बहुत जरूरी है।
जब मैं मगध के इलाके में औरंगाबाद में था और उस रास्ते आते जाते और कार्यक्रम में मिलते कई लोगों ने इस बात की चिंता जाहिर की कि बिहार में इस वक्त अब सांप्रदायिक तनाव की कोशिश की जा रही है। धर्म के नाम पर ऐसे ध्रुवीकरण की कोशिश की जा रही है जो बिहार को उसके जरूरी सवालों से दूर ले जाएगा और चुनाव की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी इस कोशिश को अंजाम दे रही है। मैं जब पटना उतरा तो वहां भी मुझसे सवाल पूछा गया कि प्रशांत किशोर पांडे जैसे लोग क्या अपने जनस्वराज में सांप्रदायिक ताकतों से लड़ने वाली भारतीय जनता पार्टी की धर्म की राजनीति की चुनौती को कितना जगह दे पाते हैं, या उन्हें कुल मिलाकर बुनियादी चिंता तेजस्वी यादव नौवीं पास हैं कि फेल हैं, इसी की रह जाती है। सरकार भारतीय जनता पार्टी की चल रही है, नेता भारतीय जनता पार्टी के धार्मिक यात्राएं निकाल रहे हैं जिससे कि धर्म के नाम पर गोलबंद करके मुसलमानों के खिलाफ भड़काया जा सके। वहीं ये सवाल वो इस तरह का उठा ही नहीं रहे जिससे सांप्रदायिकता को रोका जा सके। तेजस्वी यादव ने बयान जरूर दिया कि ईंट से ईंट बजा देंगे अगर किसी भी किस्म के दंगे की कोशिश की गई। असल में हुआ यह था कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अररिया के सांसद ने अररिया की एक रैली में यह बयान दिया कि अररिया में रहना है तो हिंदू बन के रहना होगा। भारतीय जनता पार्टी के ये सांसद होने को तो पिछड़े अति पिछड़े समाज से आते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी में जो भी दलित, पिछड़े और इस तबके के लोग अगर नेता बनकर जाते हैं तो उन्हें इस तरह के सांप्रदायिक बयान देना पड़ता है, क्योंकि उन्हीं के जरिए सांप्रदायिक बयानों को दिलवाकर उनके ही समाज के लोगों को यह मैसेज दिया जाएगा कि अपने बुनियादी सवालों को छोड़कर धर्म के सवाल पर एकजुट हो जाओ। तो इसलिए अररिया में बयान देने वाले सांसद भी बहुजन समाज के हैं, लेकिन बयान क्या दे रहे हैं? संविधान के विरोध में, क्योंकि इस देश का संविधान इस देश के हर नागरिक को पूरी बराबरी के साथ, समानता के साथ, न्याय के साथ इस देश का नागरिक होने का अधिकार देता है। बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान सबको कहीं भी बसने रहने की वैधता और अधिकार देता है। क्या भारतीय जनता पार्टी संविधान को नहीं मानती? क्या भारतीय जनता पार्टी ने अपने सांसद के इस बयान पर कोई कारण बताओ नोटिस दिया, या प्रकारांतर से भारतीय जनता पार्टी इसी बात को बढ़ावा दे रही है?
गिरिराज सिंह वहां के नेता हैं, कैबिनेट मंत्री रहे भी हैं और क्या एक बड़ा ओहदा है, और गिरिराज सिंह धर्म के नाम पर यात्रा निकाल रहे हैं। क्या इस देश में इस तरह की धार्मिक यात्राओं की जरूरत है? मैंने बिहार में जाकर महसूस किया कि बिहार शिक्षा यात्रा की बात करना चाहता है, भिक्षा यात्रा वाले ऐसे बहरूपियों को पहचानता है, क्योंकि बिहार जातिगत चेतना का राज्य है। बिहार जाति जनगणना कराकर पूरे देश को एक दिशा दिखाने का काम करता है कि कैसे जाति जनगणना केवल जातियों की गिनती कराकर जातियों के बीच लड़ाई कराने का जरिया नहीं है, यह मिथ्या है। बीजेपी इस तरह से जाति जनगणना को डिलेजिटिमेट करती है। बिहार ने बताया था, महागठबंधन की सरकार ने, जब तेजस्वी और नीतीश कुमार एक साथ थे, कि जाति जनगणना कराकर किसी भूमिहीन को भूमि देने का, किसी घरहीन को घर देने का, नौकरी विहीन व्यक्तियों को नौकरी देने के लिए और वंचित शोषित रह गई तबकों को चिन्हित करके उनको भी सशक्त करने का जरिया है। सबके हिस्से का सबको हक और अधिकार मिले, न्याय और समता का मूल्य स्थापित हो, उसका रास्ता है जाति जनगणना। ये बिहार ने साबित किया। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी बिहार में जाति जनगणना का समर्थन करती है और श्रेय लेने की कोशिश करती है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की जितनी जगह सरकार है वो एक भी जगह जाति जनगणना नहीं कराती, जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाति जनगणना के सवाल पर कहते हैं कि जाति तो केवल गरीब अमीर की होती है और चुनाव में भाषण देने के लिए पिछड़ा अति पिछड़ा कुछ भी बन जाते हैं। बिहार इस चेतना से लैस है, इसलिए कोई भिक्षा मांगने वाला वहां पहुंच गया और कह रहा है कि अपनी जाति की भिक्षा दे दो। अरे जाति की भिक्षा तब मांगो जब जाति जनगणना करा के सबको सबके हिस्से का हक और अधिकार दे दो। उस भिक्षा वाले को यह कहना है बिहार का कि शिक्षा यात्रा की जरूरत है बिहार में, संविधान यात्रा की जरूरत है बिहार में, न्याय और समता यात्रा की जरूरत है बिहार में। बिहार सांप्रदायिक राजनीति को कबूल नहीं करेगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार के आगे सांप्रदायिकता की राजनीति को खेल रही है। और नीतीश कुमार जो समाजवादी आंदोलन की पृष्ठभूमि से एक ऐसे निकले नेता है जो योगी आदित्यनाथ की तरह आज भी नहीं हो पाए, क्योंकि आप अगर उत्तर प्रदेश में देखेंगे तो बहराइच में क्या हुआ यह अब किसी से छिपा हुआ नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी विधायक बता रहा है कि उसी के नेता दंगे में शामिल है। लेकिन नीतीश कुमार ने बिहार को इस तरह का दंगाई बुलडोजर वाला नफरती बिहार बनने से अभी तक तो बचाया, लेकिन वो साथ उन ताकतों के खड़े हो गए हैं जो अब बिहार को सांप्रदायिकता की आग में झोंकना चाहते हैं।
समाजवादी पाठशाला से निकले नीतीश कुमार जी से मेरा सवाल है, और बिहार के लोगों ने यह सवाल मेरे जरिए कहा कि पूछिएगा नीतीश कुमार जी से कि आप तो ऐसे न थे, आप दंगाइयों के साथ खड़े हो गए, आपको यह दिख नहीं रहा है, आप कोई एक्शन नहीं ले पा रहे, आप सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं, ऐसी यात्राओं को होने दे रहे हैं। यह नया बिहार है जो इस तरह की मुश्किलों में जूझ रहा है। मैंने बिहार को बहुत करीब से देखा है। बिहार में आज भी चेतना और जागरूकता के लिहाज से क्रांतिकारी परिस्थितियां बनी हुई हैं, मगर बिहार को कुछ ताकतें वापस नब्बे के पहले वाला बिहार बनाने पर आमादा है। इसलिए बिहार इन तर, इस तरह की चुनौतियों से लड़ने को तैयार है और उम्मीद है कि बिहार ऐसे नफरत और हिंसात्मक बयानों को कभी पसंद नहीं करेगा। तथागत बुद्ध का बिहार है वो, जगदेव बाबू का बिहार है वो, किसान आंदोलन का बिहार है वो, समाजवादी आंदोलन और संविधान को मानने और लोकतंत्र की जननी है बिहार। मुझे लगता है कि लोकतंत्र विरोधी, संविधान विरोधी, मानवता विरोधी ऐसे मूल्यों को वो पहचानेगा, चिन्हित करेगा और उन्हें उचित किनारा दे करके बिहार को बचाएगा। आपका क्या मानना है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मिलूंगा बिहार की अपनी यात्रा से जुड़ी कुछ और बेहद शानदार चीजों के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।